फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ वेज चीज़ pizza Ki Recipe शेयर करूंगी। Pizza आप बहुत ही आसान तरीके से मार्केट से भी ज़्यादा अच्छा pizza घर पर बिना ओवन के बनाकर कढ़ाई में तैयार कर सकते हैं। रेसिपी आपको पसंद आए रेसिपी को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Pizza बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं sushma चौधरी, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है।
वेज pizza बनाने के लिए सबसे पहले हमने ये एक बाउल ले लिया है। ये लिया है हमने एक कप भर के मैदा, डाल देते हैं। वन टीस्पून ऐड करेंगे हम इसमें सॉल्ट और अब ऐड करेंगे वन टीस्पून बेकिंग पाउडर। अब ऐड करेंगे इसमें हम half teaspoon baking soda. Mix कर देते हैं। वेज pizza बनाने के लिए सबसे पहले हम बाजार जैसा एकदम बढ़िया pizza बेस तैयार करेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे हम ये फ्रेश कर्ड। ये हमने फाइव टेबल स्पून कर्ड ले लिया है, इसको ऐड कर देते हैं इसमें। और अब इसका हम सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच के करीब वाटर और अच्छे से सॉफ्ट डो तैयार कर लेते हैं। और ये देखिए आप, हमारा सॉफ्ट डो बनकर एकदम तैयार है। अब इसमें डालेंगे हम एक से डेढ़ चम्मच के करीब ऑयल। अच्छे से मसल लेंगे ऑयल डालकर। ये देखिए ऑयल डालकर भी हमने अच्छे से मसल लिया है। बढ़िया डो हमारा बन करके तैयार है। डो को हम दस मिनट के लिए सेट होने के लिए छोड़ देते हैं। देखिए आप, हमने ये एक ट्रे ले ली है, इसे हम ग्रीस करके रख देते हैं। ये देखिए आप, ट्रे को हमने ऑयल से ग्रीस कर दिया है। अब ये देखिए आप, एक बड़ी कढ़ाई ले ली है हमने और ये एक कप लिया है नमक, इसको डाल देते हैं कढ़ाई में, उसको फैला देते हैं। अब ये देखिए आप, सॉल्ट को हमने अच्छी तरीके से चारों तरफ फैला दिया है। अब हमें ये इस टाइप का स्टैंड लेना है और इसको इस तरीके से रख देना है और अब इसको हम ढक देंगे। इसको पंद्रह मिनट के लिए प्री हीट होने देते हैं। देखिए दस मिनट हो गई है, डो को चेक कर लेते हैं। डो को एक बार फिर से मसल लेंगे और हमने इसको अच्छे से मसल लिया है। इसको हम दो भागों में डिवाइड कर लेंगे। ये देखिए दो भागों में हमने इसको डिवाइड कर लिया है। अब इसको हमें बेलना है। अब चकले के ऊपर थोड़ा सा सूखा मैदा डालेंगे और उसको बेलन से बेल लेंगे। अब ये देखिए आप, हमने इसको थोड़ा मोटा ही बेला है। हमने इसे ट्रे के साइज का बेल कर ले लिया है। अब ये हमने एक फोर्क ले लिया है, इसमें हम इस तरीके से होल कर देंगे। ये हमने इसमें होल बना दिए हैं। अब ये लिया है हमने pizza सॉस, दो बड़े चम्मच हम pizza सॉस डालेंगे और चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे। ये देखिए चारों तरफ pizza सॉस हमने फैला दी है। इसके बाद हम डालेंगे इस पे मोज़रेला चीज। ये ग्रेटेड मोज़रेला चीज ले लिए हमने। देखिए मोज़रेला चीज भी चारों तरफ हमने अच्छे से लगा दी है। अब इसमें लगाएंगे हम ये स्लाइस ऑनियन। ये देखिए ऑनियन स्लाइस भी हमने लगा दिया है। अब इसमें लगाएंगे हम ग्रीन कैप्सिकम स्लाइस, लगाएंगे हम रेड कैप्सिकम स्लाइस।
ये देखिए रेड कैप्सिकम स्लाइस भी हमने लगा दी है। अब ये लिया है हमने स्वीट कॉर्न, ये भी लगा देते हैं इस पे। ये देखिए स्वीट कॉर्न भी हमने इस पे लगा दिया है। अब ये लिए हैं पनीर पीसेस, लगा देते हैं इसको भी। देखिए पनीर पीसेस भी हमने इसमें लगा दिए हैं। हम इसके ऊपर मोज़रेला चीज़ डाल देंगे ग्रेटेड। ये देखिए मोज़रेला चीज़ भी हमने डाल दी है इस पे। Pizza हमारा एकदम तैयार है। ये देखिए पंद्रह मिनट हो गई है, कढ़ाई भी हमारी अच्छे से प्री हीट हो गई है। पिज्जे को सावधानी से रखेंगे और ढककर पंद्रह मिनट के लिए इसको बैक होने देते हैं। तो ये देखिए आप, दूसरा Pizza भी हमने इसी तरीके से तैयार कर लिया है। तो ये देखिए पिज्जे को फिफ्टीन मिनट हो गए हैं, चेक कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया बैक होकर Pizza हमारा तैयार है। पिज्जे को हमने फिफ्टीन मिनट तक लो फ्लेम पर बेक करा है। Pizza बहुत ही बढ़िया बेक होकर तैयार है। निकाल लेते हैं एक ट्रे में। पिज्जे को हम सावधानी से निकालेंगे। पिज्जे को हमने ट्रे में निकाल लिया है। अब पिज्जे के ऊपर हम डालेंगे चिली फ्लेक्स। फ्लेक्स हमने डाल दिया है। अब ये लिया है हमने ओरेगेनो, इसको भी डाल देते हैं। पिज्जे को कट कर लेते हैं। तो ये लीजिए Pizza को हमने कट कर लिया है। बहुत ही बढ़िया Pizza बेक होकर तैयार है। ये देखिए पीछे से भी बहुत ही अच्छे से बेक हुआ है। ये देखिए आप, लीजिए आप गर्मा गर्म veg paneer cheese corn pizza एकदम तैयार है। अगर आपको हमारी veg paneer cheese corn pizza recipe पसंद आए तो रेसिपी को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
मार्केट से भी ज़्यादा अच्छा Pizza आपके लिए बनकर तैयार है। खाओ पियो और मज़े करो, खाओ पियो और खुश रहो यार।